Hello friends, welcome. My name is Kamalveer. आज हम एक शॉर्ट स्टोरी डिस्कस करेंगे जिसका नाम है the library of Babel. Author is Jorge Luis Borges. आपका पेपर है ये लिटरेरी मूवमेंट्स पार्ट टू और यूनिट नंबर थ्री है जो है postmodernism. मैं पहले आपको स्टोरी बताऊंगा, पूरी summary बताऊंगा, फिर इसका एनालिसिस भी हम डिस्कस करेंगे। जो इसके ऑथर हैं वो लाइब्रेरियन भी रह चुके हैं। The story was originally published in Spanish in 1941. तो सबसे पहले ये स्पेनिश लैंग्वेज में पब्लिश हुई थी 1941 में, बाद में ये इंग्लिश में ट्रांसलेट होती है। कहाँ पे पब्लिश हुई थी? अर्जेंटीना में। अर्जेंटीना एक देश है, आप जानते हो। इस जो पूरी ये स्टोरी है, ये स्टोरी का जो मेन लाइन है वो है इमेजिनेशन ऑफ अ लाइब्रेरी। इस स्टोरी में जो ऑथर है वो एक लाइब्रेरी के बारे में इमेजिन इमेजिन करते हैं। वो एक इमेजिन करते हैं कि एक खास तरीके की लाइब्रेरी है जो एग्जिस्ट करती है और वो ऐसी लाइब्रेरी है जिसमें आपका लाखों किताबें हैं, लाखों उसमें बुक्स हैं और उन बुक्स में दुनिया का सारा ज्ञान है। दुनिया में जो भी कहा जा सकता है हर एक चीज उसमें लिखी हुई है। जो मैं अभी कह रहा हूं कि दुनिया में जो भी कहा जा सकता है हर एक चीज उसमें लिखी हुई है, ये लाइन भी उस लाइब्रेरी में लिखी गई है, ये उनका कहना है। इस तरीके का इमेजिन करते हैं। Everything of universe contains in a books, in books है ना। तो यूनिवर्स में जो भी है हर एक चीज के बारे में इन बुक्स में लिखा हुआ है। सो फर्स्ट थिंग वो कहते हैं universe is like a library. Universe का मतलब पता है आपको कि ब्रह्मांड, ये देख लो आप पिक्चर देख लो, ब्रह्मांड जिसे हम कहते हैं यूनिवर्स कहते हैं, जिसमें सारे प्लैनेट्स हैं, ये पूरी गैलेक्सी है और भी बहुत सारी गैलेक्सीज हैं, बहुत सारे स्टार्स हैं, सभी चीजें उसे यूनिवर्स कहते हैं। वो कहते हैं कि ये जो पूरा यूनिवर्स है उसे वो ना एक लाइब्रेरी की तरह मानते हैं कि पूरा ब्रह्मांड क्या है, एक लाइब्रेरी की तरह। आप सोचो ब्रह्मांड में जितनी भी, यूनिवर्स में जितनी भी चीजें हैं, जितने भी प्लेनेट हैं, प्लेनेट कैसे बने, क्यों बने, कब बने, हर एक चीज आप कह लो, हर एक चीज के बारे में आप सोच के देखो, सोच के देखो कौन सी चीज कब कैसे क्यों बनी होगी, हर एक क्वेश्चन का आंसर इस लाइब्रेरी में है। क्योंकि आप कह लो पूरे यूनिवर्स में क्वेश्चन ही क्वेश्चन है, हर एक चीज को एक्सप्लेन करना जरूरी, तो हर एक चीज के बारे में इस लाइब्रेरी में लिखा है। सो ये लाइब्रेरी कैसी है अभी इसके बारे में हम बात करेंगे। So there is a series of identical hexagon shaped rooms in the library. तो पहली बात हमें पता चली कि पूरा का पूरा जो यूनिवर्स है वो एक लाइब्रेरी में समा चुका है। ओके, इस लाइब्रेरी में क्या है, हेक्सागोन शेप्ड रूम्स है। हेक्सागोन इस तरीके से ना, जिसके कितने आप कह लो कि कॉर्नर है या लाइन है जिसमें one two three four five six, तो ये सिक्स लाइन वाला इस तरीके के वहां पे ना रूम्स बने हुए हैं। हमारे घर में रूम कैसे होते हैं, इस तरीके के, है ना, इस तरीके के जिसमें चार दीवारें होती हैं। लेकिन यहाँ पे लाइब्रेरी में कैसे रूम बने हैं, इस तरीके के, इस शेप के रूम वहां पे बने हुए हैं, बने हुए हैं। और ये लाइब्रेरीज है ना, जैसे आप देख रहे हो यहाँ पे ये पढ़ रहे हैं लाइब्रेरी, आप गए होंगे आपको पता ही है। तो लेकिन लाइब्रेरी में रूम्स कैसे हैं, इस तरीके के हेक्सागोन शेप में रूम बने हैं। नेक्स्ट आप सुनो, है ईच रूम, और हर एक रूम में कैसा है, पहले हमने क्या सोच लिया, क्या, क्या इमेजिन कर लो कि एक लाइब्रेरी है बहुत बड़ी, लाइब्रेरी में सारे रूम्स कैसे हैं, हेक्सागोन शेप में है, ठीक है। और हर एक रूम में क्या है, ईच रूम, हर एक रूम में क्या है, has four walls of books. हर एक कमरे में क्या है, हर एक कमरा जो कि इस तरीके से बना है, ठीक है, ये मैंने गलत बना दिया। सो हर हर एक रूम जो इस तरीके से इस शेप में बना है, लेकिन उसके अंदर जो बुक्स हैं, बुक्स की ऐसे होते हैं ना पूरी एक दीवार जिसमें शेल्फ होती है, तो बुक्स की वहां पे चार दीवारें हैं, उसके अंदर देखो इस तरीके से चार दीवारें हैं जिसपे बुक्स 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 रखी हुई है। और साथ में क्या है, टाइनी क्लोजेट, छोटी छोटी सी जगह बनी हुई है, छोटे छोटे स्पेसेस बने हुए हैं फॉर स्लीपिंग, जहां आप सो सकते हो, and using the rest room, ठीक है, रेस्ट रूम भी बना हुआ है स्लीपिंग के लिए भी, जो जगह आप कह लो यहाँ पे रेस्ट रूम होगा, यहाँ पे स्लीपिंग के लिए है, ऐसे आप मान के चलो अभी। And hallways that lead to other hexagons, और यहीं पे आप कह लो कि हॉल वे है, एक छोटा सा ये हॉल है, और जहां से फिर रास्ता निकलता है किसका, दूसरे हेक्सागोन के लिए रास्ता निकलता है, फिर यहाँ से तीसरे के लिए, फिर चौथे के लिए, ये पांचवें के लिए, इस तरीके से। तो सबसे पहले एक लाइब्रेरी है, दूसरी चीज वहां पे हेक्सागोन शेप में रूम बने हैं, तीसरी चीज हर एक रूम में चार दीवारें हैं, चौथी चीज हर एक रूम में रेस्ट रूम है, हॉल के लिए भी रास्ता है, और आप कह लो स्लीपिंग के लिए भी रास्ता है, इस तरीके से आप समझ गए अभी तक। और अच्छा, मैं यहाँ पे एक चीज ऐड कर दूं कि अगर आपको देखो ये मेरा पढ़ाने का तरीका है जो अच्छा लग रहा है, चीजें समझ आ रही हैं अच्छे से, तो आपने लाइक जरूर कर देना है, ओके। और जरूर आप अपना कमेंट लिख के मुझे बताना कि आपको चीजें समझ आ रही हैं। और इससे पहले एमए इंग्लिश के मैंने जो पहले सेमेस्टर के लगभग सारे टॉपिक के ऊपर वीडियो अपलोड कर दी थी, ये सेकंड सेमेस्टर की अभी मैं वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ, तो आप इसके बारे में मुझे फीडबैक जरूर लिखना कि कौन-कौन से टॉपिक्स आपको सबसे ज़्यादा टफ लगते हैं, तो उसके ऊपर मैं पहले वीडियो बना दूंगा।
हॉलवेज, अभी हॉलवेज एक वर्ड आया था हॉल के लिए, तो अभी हम उसकी बात कर लेते हैं। हॉलवेज में क्या है, contains spiral staircase. Spiral staircase, जो अभी हॉल वाला वो छोटा सा रास्ता था ना हॉल में जाने के लिए, वहां पे इस तरीके का देखो स्पाइरल स्टेयरकेस बना है ना, सीढ़ियां बनी हुई हैं इस तरीके की स्पाइरल के शेप में। ओके, देखो रूम बन गया ना एक तरीके से, ये रूम बन गया, यहाँ से फिर क्या है, सीढ़ियां हैं, सीढ़ियों से क्या होता है ऊपर नीचे जा सकते हो, और वहां पे क्या है आइडेंटिकल लेवल्स, यानी कि नीचे भी उसी तरीके से फिर रूम बने हैं, ऊपर भी वैसा ही रूम, इस तरफ भी वैसा रूम, इस तरफ भी वैसा रूम, हर एक जगह एक जैसा। नेक्स्ट क्या है, these hallways also each contains a mirror, और हर एक हॉलवे में एक मिरर भी रखा है, एक बड़ा मिरर भी लगा हुआ है। वो मिरर क्यों है? Which the narrator thinks, narrator का मतलब होता है जो स्टोरी सुनाता है, thinks of as a sign, कि जो मिरर है ना, वहां पे मिरर है वो एक साइन की तरह है। किस चीज का sign? Of the library's infinite nature. अभी इनफाइनाइट का मतलब क्या होता है कि जो चीज कभी भी खत्म नहीं होती उसे कहते हैं इनफाइनाइट। जैसे यूनिवर्स है वो इनफाइनाइट है, वो कभी खत्म नहीं होता, बढ़ता चला जाता है, आप चलते जाओ चलते जाओ, कभी आप ये नहीं होगा कि आप दूसरा अभी एंड आ गया, एंड नहीं आएगा। वैसे तो मिरर वहां पे क्या बताता है, क्योंकि मिरर में सेम चीजें एज it is दिखती रहती होंगी, मिरर में आपका रूम भी दिख रहा है और पिछला रूम भी दिख रहा होगा, ऊपर का रूम भी, मतलब ऐसे मान के चलो नीचे का रूम भी। तो मतलब मिरर से ऐसे नहीं पता चलता है कि ये दीवार है तो बात खत्म, नहीं, मिरर से आगे पीछे की चीजें दिखती है तो आपको लगता है ये चीज चलती ही रहेगी हमेशा। सो अभी बुक्स के ऊपर आ जाते हैं, बुक्स कैसी है। ईच वॉल, चार वॉल थी ना हर एक रूम में, each wall of books in the library contains five shelves. चलो, हर एक रूम में चार दीवारें हैं जिसमें चार आप कह लो वॉल बनी है जिसमें बुक्स रखी है, और हर एक दीवार में कितनी शेल्फ है, पांच, तीन चार पांच, इस तरीके से पांच शेल्फ बनी है हर एक दीवार में जिसमें बुक्स वगैरह रखी हुई है। और हर एक आप कह लो शेल्फ में कितनी बुक्स हैं, हर एक शेल्फ में कितनी बुक्स हैं, each holding thirty two matching books. हर एक रूम में हर एक दीवार पे क्या है, पांच शेल्फ, और हर एक शेल्फ में कितनी, thirty two books, thirty two, thirty two, इस तरीके से। आगे बुक्स के बारे में और सुनो। ईच बुक, हर एक बुक में कितने पेजेस हैं, फोर टेन, चार सौ दस पेजेस हर एक बुक में है। उसके बाद फोर्टी लाइंस पर पेज, हर एक पेज में कितनी लाइन है, फोर्टी लाइन है। और and about eighty character per line. बहुत स्पेसिफिक होके बता रहे हैं, मैं आपको फिर बता रहा हूँ क्या है। हर एक लाइन, जो ये एक लाइन लिखी है ना, मान लो ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये मैंने लाइन लिखी है ना, इसमें ये कहते हैं कितने कैरेक्टर हैं, एट्टी कैरेक्टर हैं हर एक लाइन में, इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी। टोटल कितनी लाइंस हैं एक पेज पे, फोर्टी लाइंस हैं। और टोटल कितने पेजेस हैं, चार सौ दस पेजेस हैं।
ये वाली लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे अच्छे सुनना। These books comprise every possible permutation of combination of 25 symbols और कैरेक्टर्स। ये अभी जो मैंने आपको शुरू में बताया था कि कोई भी चीज जो एवरी पॉसिबल परम्यूटेशन है, कोई भी चीज जो कही जा सकती है, सुनी जा सकती है, समझी जा सकती है, वर्ड्स का वर्ड्स का एक कॉम्बिनेशन के साथ एक सेंटेंस बनता है ना। ये कह रहे हैं कि जो भी पॉसिबल सेंटेंस कभी भी बन सकता है, आप बना सकते हो, अभी मैं भी बना रहा हूँ, वो हर एक इसमें लिखा हुआ है। और ये कहते हैं कि हर एक सेंटेंस क्या है यहाँ पे 25 सिंबल से मिलके बनता है, 25 सिंबल से मिलके बन सकता है कोई भी चीज, इससे बाहर आप कोई भी चीज बना नहीं सकते, ना बनती है। वो कहते हैं कि इसमें एसेंशियल 22 लेटर्स, जो भी 22 लेटर्स आप और मैं यूज करते हैं, ए बी सी इस तरीके से, और उसमें कॉमा यूज करते हैं, फुल स्टॉप यूज करते हैं, स्पेस यूज करते हैं। पहले मैं आपको बता दूं 22 कैसे, तो 22 कैसे, ये कहते हैं कि टोटल लेटर जो कि यूज किए जा सकते हैं कितने हैं, 22। 22 प्लस वन, प्लस वन क्या है, कॉमा, ठीक है, प्लस वन एक और क्या हो गया, फुल स्टॉप, एक और प्लस वन क्या हो गया, स्पेस। तो 22, 23, 24, 25, ये कह रहे हैं कि ये जो 25 सिंबल्स हैं, इन्हें इन्होंने सिंबल कह दिया। ये 25 पॉसिबल सिंबल्स हैं जिससे आप जो भी कुछ बना सकते हो, जो भी सेंटेंस बना सकते हो, बात बना सकते हो, वो हर एक बात इस बुक में पहले से होगी। अभी आप लोग कहोगे कि सर इंग्लिश में तो 26 लेटर होते हैं ए टू जी कि नहीं, लेकिन आप कह लो कि ये स्पेनिश में लिख रहे हैं तो उसमें 27 लेटर थे, फिर कम भी हुए ज़्यादा भी हुए, लेकिन अगर 27 भी है स्पेनिश में तो इन्होंने 22 क्यों कह दिया? क्योंकि इनका कहने का मतलब था कि जो जरूरी 22 ही होते हैं। जैसे कि मान लो ये एक्स है, हम इसे एक्स कहते हैं ना, तो ये कहते हैं कि एक्स कोई जरूरी नहीं है, एक्स की आवाज क्या है, के एस, एक्स, के एस, वो कह रहे हैं के एस से बन सकता है तो एक्स की क्या जरूरत है, ठीक है। जैसे मैं लिखना चाहूं एक्स रे, ये कहते हैं कि ऐसा जरूरी थोड़ा है, ये कह रहे हैं ऐसे लिख दो E K S I R A Y, X ray ऐसे लिख दो, एक्स कोई अलग से जरूरी नहीं है। इसीलिए इसी तरीके से इन्होंने अलग अलग लेटर को तोड़ के बताया कि सिर्फ 22 है वही जरूरी है। तो अभी याद रखना कि 22 इन्होंने क्यों कहा था। बुक्स के ऊपर अभी आ जाते हैं और अच्छे समझते हैं। ये कहते हैं most of the books in the library don't seem to make any sense. वो कहते हैं कि बहुत सारी बुक्स इस लाइब्रेरी में ऐसी है जिसका कोई सेंस ही नहीं बनता, कोई मीनिंग नहीं बनता, समझ नहीं आता कि उसमें क्या लिखा, क्यों लिखा है, कैसे लिखा है, वो समझ नहीं आता। बहुत सारी बुक्स ऐसी है जो बेतुकी लिखी हैं। लेकिन आगे जाके इस बात से भी मुकर जाएंगे, मैं आपको बताऊंगा।
तो ये कहते हैं द लाइब्रेरीज इनहेबिटेंट्स, जो लाइब्रेरी में लोग रहते थे, रहते हैं, used to have a lot of theories about why this is, मतलब ऐसी बुक्स क्यों हैं जो कि हमें समझ नहीं आती, क्योंकि इन्होंने कहा ना कि बहुत सारी बुक्स लाइब्रेरी में ऐसी है जिनके बारे में हमें समझ ही नहीं आता कि क्या लिखा क्यों लिखा। तो जो लाइब्रेरी में लोग रहते हैं, रहते का मतलब वहां पे पढ़ने लिखने जाते हैं, उनकी एक थ्योरी थी। थ्योरी क्या थी कि क्यों ऐसी बुक्स पढ़ी है यहाँ पे जिनमें कुछ समझ नहीं आता। तो उनकी थ्योरी ये थी, maybe books are written in another language, हो सकता है कि वो हमारी लैंग्वेज में है ही नहीं, इसीलिए नहीं हमें पता चलता है कि इसमें क्या लिखा है। जैसे एक कहावत है कि जो लोग पढ़े लिखे नहीं है वो कहते हैं ना कि अनपढ़, मतलब कैसे कहते हैं कि काला अक्षर भैंस बराबर, काला अक्षर भैंस बराबर, कि जो पढ़ा लिखा है ही नहीं उसे क्या समझ आएगा कि उसमें क्या लिखा है। वो कह रहे हैं हो सकता है कि दूसरी लैंग्वेज में हो तो नहीं समझ आता, या फिर ये किसी कोड में लिखा है इसलिए नहीं समझ आती। तो कुछ बुक्स जिसमें कुछ भी नहीं समझ आता वो क्या है, हो सकता है दूसरी लैंग्वेज या कोड में हो। अभी देखो ये लाइब्रेरी है और इन्होंने ये कहा कि इनफाइनाइट, ये वर्ड याद रखना है इनफाइनाइट। तो इन्होंने कहा इनफाइनाइट ये लाइब्रेरी हमेशा से है और हमेशा रहेगी और इसका कभी कोई अंत नहीं। तो कह रहे हैं कि बहुत साल पहले ना कुछ लोगों ने अभी लाइब्रेरी को समझने की कोशिश की कि क्यों है कैसे है। तो 500 इयर्स अगो, तो नैरेटर कहता है स्टोरी में कि 500 साल पहले कुछ लोगों ने कोशिश की कि लाइब्रेरी के सीक्रेट्स को समझे। तो a man of genius was able to figure out the library secret. उन्होंने कहा, जिसने समझ लिया लाइब्रेरी को, उसने कहा because of no two books in library are identical. वो कहते हैं कोई भी दो किताबें एक जैसी नहीं है, हर एक किताब एक दूसरे से अलग है, इसीलिए the library is total. Total का मतलब, इसीलिए उन्होंने कहा टोटल का मतलब कंप्लीट, यानी कि हर एक चीज यहाँ पे है, ये मतलब। In other words it contains every single possible combination of 25 written words. जो मैंने आपको बताया था ना कि इस, इन 25 चीजों से जो भी लिखा जा सकता है वो हर एक चीज इसमें है, इसीलिए ये लाइब्रेरी टोटल है क्योंकि इसमें हर एक चीज है। This means that in all those collection one, uh, four ten pages, the library contains everything can be expressed and written in every possible language. किसी भी लैंग्वेज में जो भी कुछ भी कहा जा सकता है वो इसमें एग्जिस्ट करता है। People's reaction after finding library. अभी वो हमें बताते हैं कि वैसे तो लाइब्रेरी हमेशा से एग्जिस्ट करती है, लेकिन जब लोगों को पता चला कि ऐसी कोई लाइब्रेरी है, जब लोगों को लाइब्रेरी मिली तो उनका क्या रिएक्शन था। The reaction is the reaction to this great discovery was one optimism and celebration. वो कह रहे हैं कि लोगों में आशा जाग गई, सेलिब्रेशन जाग गया, क्योंकि लोगों को पता चला कि यार ऐसी कोई लाइब्रेरी है जिसमें हर एक चीज का जवाब है, हर एक चीज का आंसर है। तो लोगों में बड़ी आशा जागी कि यार हमारे हर एक सवाल का आंसर मिल जाएगा। The people of the library figured that the truth was out there. उन्हें लगा कि हर एक चीज की सच्चाई वहां पे है। And all they had to do was go find it. और उनका बस अभी एक ही काम है, हर एक चीज की जानकारी वहां पे है, आंसर वहां पे है, बस हमें ढूंढना है।
पता नहीं किस रूम में कहाँ पे बुक पड़ी जिसमें सारी चीजें लिखी हैं, मतलब जो भी चीज हम फाइंड कर रहे हैं। Men set out in search of their vindications. Vindication का मतलब लोगों ने अपने बारे में जानना समझना वहां पे वहां से शुरू किया कि यार चलो ढूंढते हैं वो बुक जिसमें मेरे बारे में सारी चीजें लिखी होंगी कि मैं कैसा हूँ, क्यों हूँ, ऐसी चीजें। जैसे हम फ्यूचर देखने की कोशिश करते हैं। Books that tell the stories of their own lives, उनके जीवन के बारे में जो कहानियां बताए, and even tell their futures, और उनका फ्यूचर भी बता सके। Failing to find their own vindication, लेकिन लोगों को ऐसी कोई बुक नहीं मिली जिसमें उनके बारे में सारी चीजें लिखी हो। जैसे ज्योतिष के पास जाते हैं। These men ended up killing each other, और लोग इतने ज्यादा गुस्से में आ गए उन्होंने एक दूसरे को ही मार दिया। और कुछ लोग गोइंग इनसेन, कुछ लोग पागल हो गए क्योंकि उन्हें मिल नहीं रहा था, और कुछ ने एक दूसरे को मार दिया क्योंकि इतनी सारी बुक्स थी, सारी बहुत सारी बुक्स पढ़ डाली लेकिन अपने बारे में जानने को मिला ही नहीं। तो others hope to find a book that would explain the origin of the library, और कुछ लोगों ने सोचा कि यार ऐसी भी तो कोई ना कोई बुक होगी ना जो हमें बताएगी कि ये लाइब्रेरी क्यों बनी, क्योंकि हर एक चीज के जवाब के बारे में बुक होगी कोई ना कोई, तो लाइब्रेरी कहाँ से आई, तो ये ढूंढते हैं। And of the human race and established an official group inquisitors, जिसका मतलब होता है जिज्ञासु, और इन लोगों ने मिलकर ग्रुप बनाया, मान लो दस पंद्रह लोगों का, और हमारा काम ये है दस पंद्रह लोगों का, हम इनक्विस्टर्स हैं, हमारा काम ये है कि हम ऐसी बुक ढूंढेंगे जो हमें बताएगी कि ह्यूमन रेस, मानव जाति कहाँ से आई है, हमें किसने बनाया और लाइब्रेरी को किसने बनाया। आफ्टर सेवरल सेंचुरीज, कई सदियों तक ढूंढते रहे, और फ्रूटलेस सर्चिंग, यानी कि कुछ भी नहीं मिला, सर्च करते रहे। Though no one expects to find anything anymore, और लोग फिर थक के बैठ गए, हमें यहाँ पे कुछ नहीं मिलने वाला। तो इसीलिए इसे क्या कहा गया, इनक्विस्टर्स टू डिस्पेयर। तो पहले जो आप कह लो पीरियड था जहां पे लोग सेलिब्रेशन कर रहे थे, ऑप्टिमिज्म, इनक्विस्टर्स कि कुछ ना कुछ मिलेगा, सब कुछ मिल जाएगा, तो डिस्पेयर, निराशा का टाइम भी आया। The period of optimism was followed, उसके बाद कौन सा पीरियड आया, डिस्पेयर का, निराशा का, क्योंकि लोगों को भी लगा हमें कुछ नहीं मिलेगा, हमें यहाँ से कुछ नहीं समझ आएगा। और सम पीपल, कुछ लोगों ने तो ये भी सुजेस्ट करना शुरू किया कि वहां पे जाके बुक्स पढ़ने से अच्छा है, वहां पे बुक्स में कुछ नहीं मिलने वाला, कोई नहीं तुम्हारा भविष्य बताएगा, कोई नहीं तुम्हारा प्रेजेंट बताएगा, कुछ नहीं बताएगा, इससे अच्छा तो ये है बेटर लक रोलिंग डाइस, कि डाइस होता है ना जिसे हम ऐसे घुमाते हैं, वहां पे एक नंबर, दो नंबर, छह नंबर आ जाता है, कि उसे घुमा घुमा के देख लो, उसी में आपको अपना भविष्य पता चल जाएगा। कुछ लोग बता देते हैं ना उसी में भविष्य, वो कह रहा है यही सही है, वो तो बकवास है।
Others the purifiers thought the best course of action would be to destroy all the meaningless books. और कुछ लोगों ने कहा कि ऐसे करते हैं, जो सही बुक्स हैं, अच्छी बुक्स हैं, होली बुक्स है, धार्मिक किताबें हैं, है ना, अगर हमें अच्छी अच्छी किताबें ढूंढनी है ना, बुक्स तो बहुत ज़्यादा है यहाँ पे मिलती नहीं है, तो हम ऐसे करते हैं जो भी बुरी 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 हमें बुक्स लग रही है, मीनिंगलेस लग रही है, उसे जला देते हैं, खत्म कर देते हैं, तो थोड़ी बुक्स बचेंगी, उसमें से अच्छी भी मिल जाएंगी। तो कुछ लोगों ने ये भी करने की कोशिश की। सो बुक्स के बारे में हो गया। अभी नैरेटर के बारे में जो स्टोरी सुना रहा है। When narrator was young he quested in search of a book. जब वो एक बच्चा था ना, वो एक बुक ढूंढने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन उसे वो मिलती नहीं है। Now he is old and preparing to die. अभी वो बुढ़ा हो चुका है, अ, मरने ही जा रहा है। When he dies, लेकिन वो सोचता है कि जब मैं मरूंगा, someone will throw his body, मेरी बॉडी को कोई घेर देगा, over the edge of a railing and it will fall for eternity. एक आप कह लो कि मुझे जब मैं मर जाऊंगा मेरी बॉडी को गिर दिया जाएगा, एटर्निटी की हमेशा के लिए वो गिरती रहेगी, गिरती रहेगी, गिरती रहेगी। ये उसका माइंडसेट है। नैरेटर हमें दो बेसिक रूल बताता है लाइब्रेरी के, कि दो मेन रूल है लाइब्रेरी के, वो क्या है। तो पहला रूल क्या है, इट हैज एवर एग्जिस्टेड, कि ये हमेशा से यहाँ पे है, हमेशा यहाँ रहेगी, ये पहला रूल है लाइब्रेरी का। तो इसीलिए क्या है, इसे किसी भगवान ने ही बनाया होगा, क्योंकि हमेशा से हमेशा रहेगी तो भगवान ने ही बनाया होगा। दूसरी चीज क्या है, along with a footnote from a later editor lets us know that we are readers and outsiders to the universe of a library. और लाइब्रेरी के लिए हम आउटसाइडर हैं, लाइब्रेरी पहले से ही है, हम यहाँ पे पढ़ने आए हैं, रीडर हैं, ना हमने लिखी है ना हमने बनाई है। Since our world has more than 25 characters, क्योंकि हमारे जो हमारा वर्ल्ड है उसमें से 25 से ज्यादा कैरेक्टर होते हैं ना, बहुत सारे कैरेक्टर, आप कह लो स्पेस है, कॉमा है, फुल स्टॉप है, डैश है कह लीजिए, अब तो हम स्टार यूज करते हैं, एट द रेट यूज करते हैं, हैश, तो हमारे पास तो बहुत सारे हैं ना, तो हम आउटसाइडर हैं, हमने ये लाइब्रेरी ना लिखी ना बनाई, क्योंकि हमने बनाई होती तो वो सारी चीजें भी इसमें होती। ये इसी को कहते हैं पैराडॉक्स, ठीक है, पैराडॉक्स, कॉन्ट्राडिक्शन। इनकी बातों में कॉन्ट्राडिक्शन, पैराडॉक्स देखिए। पहले इन्होंने कहा कि हर एक चीज इस लाइब्रेरी में है, अभी कह रहे हैं कि हमारा वर्ल्ड इससे अलग है, कुछ अलग भी बातें हमारी हो सकती है, तो उनकी बातें कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है ना, तो यही इसके एनालिसिस की मेन बात है कि पैराडॉक्सिकल है ये। एक और पैराडॉक्स सुन लो, तो इन्होंने ये कहा ना कि कुछ मीनिंगलेस बुक्स है, लेकिन यहाँ पे इससे भी बदल जाते हैं। Despite the apparent disorder of the library, library में कुछ भी ऑर्डर में नहीं है, ऐसा नहीं है कि ये सारी आर्ट्स की बुक्स इस शेल्फ में, फिर मान लो साइंस की बुक्स यहाँ पे, फिर बायोलॉजी कुछ भी कह लो, हिस्ट्री, ऐसे नहीं है। तो इसलिए कहना है कि कुछ लोग कहते हैं कि ये मीनिंगलेस लाइब्रेरी है, लेकिन ये कहते हैं कि यहाँ पे कुछ भी मीनिंगलेस नहीं है, यहाँ पे कुछ भी मीनिंगलेस नहीं है। तो पहले इन्होंने मीनिंगलेस की बात की थी, अभी कह रहे हैं कुछ भी नहीं है। तो इसीलिए इसके एनालिसिस में हम यही पढ़ते हैं कि दो चीजें मेन है, एक तो पैराडॉक्स और इनफाइनाइट। पैराडॉक्स दो आ गए ना, कि एक तो मीनिंगलेस वाला पैराडॉक्स, फिर इसने कह, पहले कह दिया मीनिंगलेस है, बाद में कह रहे मीनिंगलेस नहीं है। ठीक है, तो ये आपने चीजें याद रखनी है। और दूसरी चीज इनफाइनाइट, इनफाइनाइट का मतलब क्या कि जो कभी भी खत्म नहीं हो सकता, ऐसी ये लाइब्रेरी है। ओके, सो ये लाइब्रेरी के बारे में था, the library of babel के बारे में। आई गेस आपको सारी चीजें अच्छे से समझ आई होंगी। वीडियो अच्छी लगी है तो आपको लाइक जरूर करना है और अपना कमेंट लिख के मुझे जरूर बताना है कि कैसी लगी। Thank you for watching, bye bye.